आज है 16 मार्च 2024 दिन शनिवार चलिए देखते हैं उत्तरप्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को आईटी से सेंट्रल तक 40 रुपे में पहुचाएगी मेट्रो बार बार सवारी बदलने से मिलेगी इनिजा कानपूर आईटी से मोधी जील के बीच दोड़ा ही मेट्रो का जुलाई तक सेंट्रल स्टेशन और नवंबर से नौबस्ता तक संचालन करने की तैयारी है इस बीच रूट का किराया भी तैय हो गया है आईटी से कारपू सेंट्रल तक सफर करने में 400 रुपे लगेंगे वहीं आईटी से नौबस्ता तक जाने में साच रुपे लगेंगी सियम योगी बुले मोधी के तीसरे कारिकाल में भारत बनेगा तीसरी बड़ी अर्थ्यवस्था मुख्य मंतरी योग्या देतनाव ते कहा कि बीते दस सालों में प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी के नेतरतों में भारत बदल चुका है सुरक्षित और समर्द हुआ भारत दुनिया का सिर्म और बनने की ओर अग्वसर हो चुका है दस वर्ष में ये विश्य की ग्यारवी से पांच वी सबसे बड़ी अर्थ्यवस्था बन गया अमोधी सरकार के तीसरे कारेकाल में भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थ्यवस्था वाला देश बन जाएगा यूपी बेसिक शिक्षा परिशद विद्यालियों में कक्षा एक से आठ तक की परिक्षा हैं अब भी समार्च से बेसिक शिक्षा परिशद के परिशदिया मानित अप्राप्त कक्षा एक से आठ तक के विद्यालियों की शेक्षिक सतर दो हजाब तेज़ चौबिस की वार्षिक परिक्षा का संशोदित कारिक्रम सच्च प्रदाप सिंग बग्हेल ने जारी कर दिया संशोधित परिक्षा के मताबिक अब ये परिक्षा आज 16 मार्च की बजाए 20 मार्च से शुरू होगी और समापन 27 मार्च को होगा परिक्षा दो पालियों में सुवे सवा 9 से पौने 12 बजे तक तथा दो पहर सवा 12 से पौने 3 बजे तक कराई जाएगी पौरी पार अलपीजी सिलेंडर के नहीं देने होंगे एक भी रुपे करोडों लोगों के लिए बड़ी खुश खपरी खोली के मौकी पर करोडों लोगों को फ्री अलपीजी सिलेंडर मिलने वाला है इस योजना के तहट लाभारती वर्कसाल में दो बार मुफटल पीजी सिलेंडर देने की योजना है पौरवान चल में पहली बार रोबोट करेगा छे विभागों में सर्जरी स्जी पीजी आई के बाद बीएच्यू में होगी ये सुविथा आई एमस बीएच्यू में रोबोट के मदद से सर्जरी करने की राह धीरे धीरे आसान होती जा रही है काजियोलोजी, यूरोलोजी, सर्जिकल, आंकोलोजी समेचे विभागों में तयारियां चल रही है विभाग के अध्यक्षों की बैचक में प्रस्ताव पर महर के बाद अबना इस सिरे से स्वास्ते मंत्राले को पूरा प्रोजेक्ट बना कर भीजने करने नहीं हुआ खास बात ये है कि S.G.P.G.I. लखनों के बाद I.M.S.B.H.U. इस तरह के सुविधावाला दूसरा संस्थान होगा आज से होगा कॉपी इसका मुल्यांका सुन्दा लिखावट पर मिलेगा अधिक अंक यूपी के हाई स्कूल और इंटर्मेडियाट परिक्षा की कॉपी इसका मुल्यांका सुला माट से शुरू होगा सुन्दा लिखावट पर एक अंक अतरिक्त मिलेगा प्रदिदन हाई स्कूल की अधिक्टम 50 और इंटर्मेडियाट 45 कॉपी जाची जाएंगी वहीं दो प्रतिशत रुटी वाले परिक्षा को तीन साल के लिए योग्य घोशित कर दिया जाएगा मादमेक शिक्षा परिशत की शेत्रिय कारयाले में गुरुवार को पूर्वांचल के बंदरा जिलों के पच्पन मोल्यांकन केंद्रों के उपनी अंत्रकों को प्रशिक्षन दिया गया खजनियों और चरगावा सीची को मिलेगी सोलर एनरजी नहीं रहेगा बिजली संकार रास्ते जलवायों परिवर्टों और मानफ स्वास्त कारिकरम को लेकर प्रदेश के बिभिने जनपदों में 30 प्रात्मिक स्वास्ते केंद्र वाब 42 सामोदाइक स्वास्ते केंद्र चैनित किये कए इसमें जिले के चार गाउं को खजनी CHC का चैन भी किया गया इन केंद्रों पर 16 किलोवाट के सूलर पैनल लगाए जाएंगे जो से 24 घंटे बिजली आपूरती होती रहेगी अलिगर से दो दिन मिलेगे लखनव के फ्लाई चुडान कमपनीज ने टेक किया शज्यू अलिगर के एरपोर्ट का लुकारपन बीते दिनों हो चुका है उन्होंने बताया कि लखनव से उडान दोपहर सवा बजे शुरू होगी और दो बचकर पचास मिनट पर अलिगर पहुचेगी महिला पुलिस ने समाली शहर की यातायात व्यवस्था नवागत पुलिस कमिशनर ने दिया था निर्देश वारासे के नवागत पुलिस कमिशनर मोहित अगरवाल के आदेश पर यातायात व्यवस्था की कमान थाने की महिलाओं ने समभाल ली शुक्रवार की सुभेश शहर के तिराहो चराहो पर महिला पुलिस कर्मी यातायात समभालती नजर आई पुलिस कमिशना ने कहा था कि कमिशना रेट में तैनाथ महिला पुलिस कर्मियों के संख्या फील्ड में बढ़ाई जाएगी नवनिर्वाचे टेमेसी से सपाध्यक्षक लेश यादव बोले उच्छ सदन में सपाभ बुलंद करेगी आवाज सवाध्वादे पार्टी के अध्यक्षक लेश आदव ने विधान परिशद के नवनिर्वाचे सदस्यों से मुलाखात के बात कहा कि उच्छ सदन में उनकी बाटी लोगतंत्र की रक्षा के लिए किसानों नौजवानों के मुद्व और सामाजिक न्याई की आवाज बुलंद करेगी प्रदेश में खानून व्यवस्था की स्तती कंभीर है मैलाओ कि सुरक्षा और सभी का समान आदी मुद्व को प्रात्मिक्दा से उठाया जाएगा और स्मार्टफोन मुख्यमंद्रियों के आदितिनाद ने शुक्रवार को कहा कि फार्मा सेक्टर में उत्रप्रदेश का पहला कंज्यूमर स्टेट था दवाएवान ने जरूरी मेडिकल उत्पाद बाहर से आते थे अब यूपी फार्मा सेक्टर का उत्पादक और निर्या तक बन जाएगा इसके लिए सरकाल ललिकपुर में 2021 में फार्मा पार्ग बना रही है यूपी में मेडिकल डिवाइस पार्ग भी बन रहा है इस से फार्मेसी के शेत्र में युवाव को भी व्यापक अफसर उपलब्त होंगी अकलेश अदव बोले महंगाई से जनता के जेब धीली हो रही भाचपा के खजाने भर रही सबात एक्ष अकलेश अदव ने एलेक्शन बोन को लेकर चनाव आयोग द्वारा दी गई जानकारी पर कहा कि जनता के महंगाई और भष्टचार से जेब धीली हो रही है और एलेक्शन बॉन्ट से भाचपा के खजाने भर रही है उन्होंने तंच कस्ते हुए कहा कि भाचपा ने बोला था कि ना खाऊंगा ना खाने दूंगा लेकिन ये नहीं कहा था कि ड़कारूंगा नहीं खर्च सीमा चार गुना बढ़ी प्रत्याशी लुटा रही छे गुना अब इतने लाग तक खर्च कर सकेंगी उम्मीदवार लोगसबा चनाव में बीते चनाव खर्च की सीमा बीते दो दशक में करीब करीब चार गुना तक बढ़ गई है वहीं चनाव में विभिन राजनीतिक दलो की प्रत्याशी पांस से छी गुना तक खर्च कर रही है लोगसबा चनाव दोहजार चौबेस में प्रत्याशी 95 लाग रुपे तक खर्च कर सकींगी हो गया यूपी की सभी 17 सीटों पर मन्थान सुमवार को टिकेट का ऐलान कर सकती है कॉंग्रेस उत्वर्देश में कॉंग्रेस के हिस्से आई 17 सीटों पर मन्थान हो चुका है इस मन्थान में तै हो चुका है कि किसे कहां से टिकेट दिया जाना है हाला कि इसकी आधिकारिक चर्चा और घोष्रा सुमवार को होने वाली अती महत्रपुन चनाव कमीटी की बैठक के बात की जाएगी कांग्रेस पार्टी से जुड़े नेताओं की बताबे एक लोगसबा चनाव में प्रत्याशियों के चैन की प्रक्विया से पहले पाची ने प्रत्येक सीट पर बहुत कुछ सोच विचार के नाम आगे बढ़ाए है योगिया अधितनाद का आज 16 को रामपुर दोरा संभाव आजिये की पहली डाउन्शिप की दे सकते हैं मुख्यमंत्रियों के आज इतनाद आज 16 मार्च को रामपुर दोरे पर आ सकते हैं इसके लिए कारिक्टर्म की तयारी कर ली गई बस आधिकारिक सूचना आना बाकी है मुख्यमंत्री रामपुर दिले में एक हजार करोड की परियोजनाओ का शिला नयास वालोकार पंड करेंगे जिसमें रामपुर को आजिये की पहली डाउन्शिप की घोशना मुख्यमंत्री कर सकते हैं रामपुर विकास पादिकरन नैनिताल रोड इस्थेट जिला जेल के लिए प्रस्तावित खाली पड़ी छियास सटेकर भूमी पर अपनी पहली आवास ये कॉलानी विक्सित करने की प्लानिंग रख रखी है एपियस जीती चरण की परिक्षा के लिए आवेदन शुरू 331 पदों पर होनी है भरती उत्रप्रदेश लोग से वायों की एपियस परिक्षा के लिए दूसरे चरण की परिक्षा के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू हो गई है 331 पद उपर भरती के लिए पहले चरण में उतीन 5889 अभ्यरती ही दूसरे चरण की परिक्षा में शामिल होंगे सियम के शहर की ये सड़क बनेगी विरासत गलियारा चोड़ाई बढ़ाने के साथ होंगे ये काम सियम योगी अधितनात के शहर गुरकपुर में धर्मशाला बाजार से पांडे हाता तक सड़क चोड़ी करण के प्रस्ताओं पर शासन ने अंतिमोहर लगा दी शासन ने प्रशासनिक सहमती के साथ ही वित्तिया मनजूरी भी दे दी इसके लिए 555.56 करोर रुपे का बजट मनजूर किया है बजट मनजूर करने के साथ ही 2023 के लिए 194 करोर रुपे का बजट जारी भी कर दिया गया साथ के हमले पर नगर निगम को देना होगा आप मुआफसा बोगता फोरम में अधिवक्ता प्रगभिहारी लाल श्रवास्तव ने दलील दी कि छुटा पश्यो का अंतजाम करना नगर निगम की जिम्मेदारी है यदि छुटा पश्यो का अंतजाम नहीं होता है और उनके हमले में किसी व्यक्ती की जान चली जाती है तो निगम को शतिपूर दीद देना होगा अधिवक्ता बताते हैं कि नगर निगम के जिम्मेदार फोरम में नहीं बता सके कि छुटा पश्यो के लिए उनके पास क्या इंतजाम है हम्तियास ने अपने अधिकार को जाना और फोरम में वाद दाखिल कर मुआफ़ा भी हासल की यूपी की इस टेक्निकल यूणिवर्स्टी का कैंपस सेलेक्शन में है अच्छा रिकॉर्ड एक सेट और स्टूडेंट्स को मिली जॉब यूपी के गुरपपुर इस्तितमदन मुहन मालविय प्रादेगी के विश्य विद्याले का कैमपस सेलेक्शन में अच्छा रिकॉर्ड रहा यूरिवस्ती में इंजिनिरिंग और प्रबंदन के 61 चात्रों को विफिन्दे कम्प्रीज में प्लेस्मेंट मिला जादतर विद्यार्तियों को 4.8 से 7 लाक रुपे तक का वाशिक पैकेज मिला है इस सत्र में प्लेस्मेंट पाने वाले चात्रों की कुल संख्या 466 बहुच गाए लगनों बटना वंदे भारत एक्सप्रेस 18 मार्ट से चलेगी बुकिंग शुरू लगनों के कौमती नगर से पटना के लिए बंदे भारत एक्सप्रेस 18 मार्ट से दोड़ेगी ये ट्रेन शुकरवार को छोड़कर सब्ता में 6 दिन चलेगी रेल्वे ने इसका किराया तै कर दिया है बुकिंग शुरू कर दी दो दो तीन चार ची बंदे भारत एक्सप्रेस 18 मार्ट से पटना से सुबह 6 बच कर 5 मिनट पर रवाना होकर आरा बकसर पंडित दीन दिया अलुपाध्या जंक्षन बनारा सायुध्या धाम होते हुए दोपह धाई बजे गुमती नगर पहुचेगी यूपी में लगतार बढ रही गर्मी चार दन बाग फर बढ़ लेगा मौसम उत्रपरदेश में गर्मी लगतार बढ़ती pacing चार रही है चार दन बाग मौसम फिर बढ़ बढ़ लेगा मौसम विख्ञानियों के मताबिक 1920 मार्च को यूपी में बारिष हो सकती है हाला कि अभी ताप्मान लगातार बढ़ रहा है नियूंतम ताप्मान में काफी बदलाओ देखने को मिला मौसम विग्यानियों का कहना है कि पूरवी उत्तरप्रदेश के कई जिलों में उननेस और बीस मार्च को बारिश हो सकती है फिलाल यूपी के मौसम में कोई खास फर्क नहीं आने वाला है नवरातर में महीने भर तक चलेगी विशेश यात्रा बसे परिवहन निगम चैत्रन नवरातर के मौके पर नो अप्रेस से अगले एक महीने के लिए विशेश यात्री बस से वाएं चलाएगा आदे शक्ती मा पाते शरी शक्ती पीट मंदिर के महें पृतिलेश नाथ ने परिवहन निगम से इस्पेशल बसस को चलाने के लिए आग रह किया था निगम के प्रधान प्रबंदक संचालन मनोच कुमार ने बताया कि नवरातर मेप्रांथ के विभन नस्थानों पर इस्थिद देवी मंदिरों में शद्धालो का आवगमन होगा ट्रांसपोर्ट एजनसी के पूर्व कर्वियों ने लिग किया था सिपाही भरती का पेपर अब तक 396 आरोपी गिरफतार सिपाही भरती पर इक्षा का पेपर ली कराने वाले गैंग के तीन लोगों को स्थिद अपने घाज़ेबाद से वरस्पतिवार को गिरफतार कर लिया तीनों पेपर लाने वाली ट्रांसपोर्ट कंपने के पूर कर्मचारी हैं जिन्होंने मास्टर माइन राजीव नयान मिश्रा के साथ मिलकर वियर हाउस से पेपर की फोटो खीची थी और इसे लाको रुपे लेकर बेचा था आई सी सी का बड़ा फैसला निवारे हो जाएगा स्टॉप क्लॉक रूल आई सी से ने अपनी सालाना बोर्ड मीटिंग में स्टॉप क्लॉक रूल को विश्रकप से लागो करने का एलान कर दिया है आई सी सी का ये नया नियम बंडी और टी टेंटे क्रिकेट में जून दो हजार चॉबस से लागो हो जाएगा स्टॉप क्लॉक नियम के अनुसार एक ओवर खत्म होने के बाद दूसरे ओवर के शुरुआत से पहले स्टॉप क्लॉक का इस्तमाल किया जाएगा तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरे अगर आपको नियूस पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर सर्म करें धन्यवाद